अस्सलाम दोस्तों, कैसे हो आप लोग। अभी इस video में बताने वाला हूं कि अगर आपका Qiwa पे Contract नहीं है तो आपका ट्रांसफ़र कैसे होगा, डायरेक्ट ट्रांसफ़र होता है या नहीं। अगर Qiwa पे जिसका Contract नहीं होता है, बिना कंपनी के परमिशन से होता है या नहीं, इस video में पूरा आपको डिटेल में बताने वाला हूं। आप इस video को पूरा देखना, आधा अधूरा छोड़ के जाओगे आपको ही कन्फ्यूजन होगी और प्रॉब्लम भी आपको ही होगी ट्रांसफ़र लेने में। तो आप पूरा देखना और चैनल पे नए हो, पहली बार देख रहे हो तो इस video को लाइक करो और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि आपको यहाँ पे Qiwa के बारे में, कफाला के बारे में और भी सऊदी अरब का जो भी टॉपिक होता है सबके बारे में video आपको यहाँ मिल जाएगी। अभी बात करता हूँ कफाला के बारे में, तो आपको Qiwa के बारे में कोई भी video देखनी हो तो यहाँ आपको मिल जाएगी। आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा स्टेप बाय स्टेप की क्या क्या, कैसे कैसे Qiwa का कोई भी प्रॉब्लम होता है सबके ऊपर video आप वहाँ से जाके देख सकते हो। और आपको नहीं भी पता चलता है तो फिर आप वो सब video देखने के बाद आप कमेंट कर सकते हो, क्योंकि अगर मैंने ऑलरेडी बना रखा और सेम क्वेश्चन करते हो, ऐसा बहुत सारे लोग करते हैं, तो video ऑलरेडी है वो जाके आप देख लेना। इसके बाद अभी बात करता हूँ कि अगर आपका Qiwa पे Contract नहीं है तो क्या कंडीशन है, कैसे आपका डायरेक्ट ट्रांसफ़र होता है या नहीं। तो आपको बता दूँ, Qiwa पे अगर आपका Contract नहीं है, सिंपल है, आपको बस कोई भी नई कंपनी देख करके आप रिक्वेस्ट मंगवाओ। रिक्वेस्ट मंगवाने के बाद आप एक्सेप्ट करोगे, आपको पास दस दिन का टाइम होता है, उसमें आप देख लो आपका Contract सब कुछ सही है, नई कंपनी से जो आ रहा है ठीक है, आप एक्सेप्ट करो। एक्सेप्ट करने के बाद जो है ये नोटिस पीरियड चला जाता है नाइन्टी डेज का। याद रखना आपका, जैसे आज एक्सेप्ट कर रहे हो इसके बाद जो है नाइन्टी डेज नोटिस पीरियड में जाएगा। अब ninety days notice period complete होगा, उसके बाद जो आपका ये रिक्वेस्ट चेंज हो जाएगा, pending transfer completion by अफसर न्यू एम्प्लॉयर, ये जो है नई कंपनी के पास जाएगा। फिर नई कंपनी को जो है चौदह दिन का टाइम होता है, उसमें नई कंपनी अपना ट्रांसफ़र का पूरा प्रोसेस कंप्लीट करती है। अपना फ़ी जो होती है ट्रांसफ़र की, नॉर्मल फ़ी दो हज़ार होती है, वो अब नई कंपनी पे करती है। इसके बाद जो आपका ट्रांसफ़र हो जाता है, आपके अफसर अकाउंट में जो है आपका नई कंपनी का नाम आ जाता है। अगर किसी लोग का Qiwa में नहीं होता है जल्दी अपडेट, आप लोग को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, अफसर में होना चाहिए। जैसे ही अफसर में हो जाता है चेंज तो समझो आपका ट्रांसफ़र हो गया, कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं होती है। अब बात करता हूँ कि फिर यहाँ पे और क्या-क्या कंडीशन आता है। बहुत सारे लोगों का होता है कि अगर आप रिक्वेस्ट मंगवाते हो तो यहाँ पे करेंट कंपनी के पास भी अप्रूवल के लिए चला जाता है। हुआ है कुछ लोगों का ऐसा। अगर आप लोग ट्रांसफ़र ले रहे हो, आप लोग का कोई Contract नहीं था तो आपका अगर ट्रांसफ़र हुआ तो कमेंट में बताओ या फिर मुझे इंस्टाग्राम पे बात करो। जो भी लोग ट्रांसफ़र लेते हैं पहले तो video देख लेते हो, ट्रांसफ़र से रिलेटेड जो भी होता है आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ, फिर आप भूल ही जाते हो। कभी बता दिया करो कि हाँ आपको क्या प्रॉब्लम हुई, कैसे हुआ, ताकि मैं आगे दूसरे लोगों तक शेयर करूँ।
जो बाकी लोग परेशान होते हैं तो आप लोग कमेंट करना या फिर इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना मुझे। अभी बात करता हूँ कि यहाँ पे जो है आपका एक तो Qiwa पे Contract नहीं होना चाहिए, Qiwa पे Contract नहीं होना, उसके बाद गोसी पे भी अगर Contract नहीं होना चाहिए, वहाँ भी आपका Contract एक्सपायर है, तो ऐसे कंडीशन में जो है आपका ट्रांसफ़र जो है डायरेक्ट होता है, कोई कंपनी का परमिशन नहीं चाहिए होता है, आराम से आप रिक्वेस्ट मंगवाओगे उसके बाद आपका ट्रांसफ़र हो जाता है। इसके अलावा जो है कंपनी रेड में भी नहीं होना चाहिए। तो ये तीन कंडीशन है, ये आप लोग को ध्यान रखना है। ऐसे ऐसा अगर आपके साथ होता है, आप लोग सोचते हो सोचते ही रह जाते हो, आप लोग रिक्वेस्ट मंगवाओ, ट्रांसफ़र का प्रोसेस तो कंप्लीट करो, होएगा। अगर आपका एक बार में करेंट कंपनी के पास चला जाता है, वेट करो दस पंद्रह दिन, अपने आप कैंसिल हो जाएगा, वो एक्सेप्ट खुद ही नहीं करेगी करेंट कंपनी, तो वो रिक्वेस्ट जो है कैंसिल होगा, उसके बाद फिर से मंगवाओ, ट्राई करो, ट्राई करने में कुछ नहीं जाता है, उसके बाद फिर मंगवा सकते हो, आपका ट्रांसफ़र हो जाता है। फाइनली जो है नोटिस पीरियड चला जाता है आपका, नाइन्टी डेज नोटिस पीरियड बहुत सारे लोगों का डायरेक्ट पहली ही बार में नोटिस पीरियड में चला जाता है, आप आराम से, से अपना ट्रांसफ़र ले सकते हो। इसके अलावा जो है यहाँ पे आप अपना सब कुछ देख लेना। और एक बात बता देता हूँ कि आपकी जो है करेंट कंपनी, आप बोलोगे ये सब प्रोसेस हो जाता है ट्रांसफ़र कंप्लीट, तो आपकी करेंट कंपनी जो है इस पर आपके ख़िलाफ़ एक्शन ले सकती है। ऐसा नहीं है कि कोई एक्शन नहीं लेगी। अगर आपका Contract नहीं है तो आप आराम से ले सकते हो, ट्रांसफ़र तो हो जाएगा, बट आपकी करेंट कंपनी जो है यहाँ पे आपके ऊपर केस कर सकती है। उसके लिए आने आगे आगे आने वाली वीडियोज़ में मैं बताऊंगा कि अगर केस करती है तो आपको इससे कैसे निपटना है, क्या-क्या आपको प्रॉब्लम हो सकती है, उसके बारे में नेक्स्ट video जब बनाऊंगा तो उसमें बता दूंगा। और एक बात बताना भूल गया कि ये जो है ये पूरी video जिसने देखा होगा उसको ही ये सब बातें पता चली होगी कि केस भी हो सकता है, और जो भी प्रॉब्लम मैंने अभी बताया कि न, एक गोसी पे Contract नहीं होना चाहिए, बहुत सारे लोग स्टार्टिंग में video देखते हैं उसका छोड़ के चले जाते हैं। और एक बात बताना भूल गया, बहुत सारे लोगों का ये सवाल होता है कि क्या जब मेरा नोटिस पीरियड चलता रहेगा तो कंपनी को पता चलता है, तो जब आपका 90 डेज नोटिस पीरियड चलेगा तो इस बीच में आपकी करेंट कंपनी को कुछ भी पता नहीं चलता है कि हाँ आपका ट्रांसफ़र ले रहे हो, कहीं किसी भी तरह से वहाँ पे कोई रिक्वेस्ट नहीं जाता है, कोई भी नोटिफिकेशन नहीं जाता है, और कोई भी पता नहीं चलेगा। जैसे ही आपका ट्रांसफ़र कंप्लीट हो जाएगा, ऑप्शन में चेंज हो जाएगा, तब जाके करेंट कंपनी को जो है पता चलता है कि हाँ भाई ये फाइनली इस बंदे ने ट्रांसफ़र ले लिया। बट यहाँ पे पता चलने का दूसरा भी तरीका होता है, आप लोग के दोस्त ही होते हैं जो बता देंगे, थर्ड पार्टी के थ्रू पता चलेगा। बट आप अगर नहीं बताते हो किसी को आराम से तो आपका ट्रांसफ़र होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, किसी को कुछ भी पता नहीं चलेगा। तो अगर आपको ये video पसंद आई हो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो पहली बार देख रहे हो सब्सक्राइब कर लो। Thank you for watching, see you in next video.